जबरदस्ती वोटिंग डलवा रहे हैं। क्यों डलवा रहे हो भाई? हमारी स्वयं की इच्छा है ना कि हम किसको वोट देंगे।
आपसे बोला?
हाँ बोला ना, बीजेपी में वोट दो।
क्या बोला?
दादागिरी कर रहे हैं, कब्जा कर रहे हैं पोलिंग पे।
फर्जी मतदान करने की कोशिश में थे, लेकिन हम सब लोग यहाँ पर जनता इतनी स्ट्रांग है।
ये इछावर विधानसभा है, यहाँ के वोटर हैं जो बाहर निकल कर आए हैं, ये बात कह रहे हैं।
जी बिल्कुल कह रहा हूँ, मैं डंके की चोट पे कह रहा हूँ।
मध्य प्रदेश में मतदान का आधा दिन बीत चुका है। कई महीनों से लोग इंतजार कर रहे थे आज के डेट का, सत्रह तारीख का, और दिन आ चुका है। और ये तमाम जो वोटर हैं वो वोट डाल के आ चुके हैं। एक बार जरा कैमरा घुमाइए, जरा यहाँ से दिखाइए। ये देखिए यहाँ वोट करके आए हैं, ये भी यहाँ वोट करके देखिए सबके हाथ में स्याही लगी हुई है। तमाम लोग जो है वो वोट करके आ चुके हैं और सब लोग जो है अपने मन में क्या कुछ लेकर बूथ के अंदर गए और क्या कुछ करके बाहर आए, तमाम लोगों से बातचीत करने वाले हैं। तो भाई साहब ये बताइए, क्या मन में लेकर अंदर गए थे और क्या सोच के आज ये वोट किया है?
मन में सोच के यह गया था बदलाव की लहर, और हमारे हमारे विधानसभा क्षेत्र में 35 वर्षों से कोई विकास नहीं हुआ है।
अच्छा,
भ्रष्टाचार बिल्कुल चरम पे चल रहा है, हर जगह फैला हुआ है। मैं तो 10 गांव घूम के आया हूँ, हर जगह बदलाव की स्थिति है।
अच्छा,
करण सिंह वर्मा जी को कोई नहीं चाह रहा है।
अच्छा,
हाँ, कांग्रेस पार्टी ही विजय होगी।
ये आ, मामा जी का क्षेत्र है।
मामा जी का क्षेत्र है, मामा जी सिर्फ घोषणा वीर है, करते कुछ नहीं है, सिर्फ बस घोषणा करना आता उन्हें।
अच्छा, तो आज का इंतजार तो बहुत समय से कर रहे थे लोग।
हाँ, आज का इंतजार कर रहे थे और 3 तारीख का भी इंतजार है हमें, बिल्कुल 3 तारीख का भी इंतजार है।
अच्छा, तीन तारीख का भी इंतजार है। क्या ऐसे मुद्दे रहे जिसको सोच के आज आप लोगों ने बटन दबाया है? जरा उंगली एक बार फिर से दिखा दीजिए। हाँ, ये दबाया है।
हमारे क्षेत्र में युवा बेरोजगार है, हॉस्पिटल नहीं है हमारे क्षेत्र में, हॉस्पिटल की हालत बहुत ख़राब चल रही है और तमाम मुद्दे, गरीब लोगों के साथ अन्याय हो रहा है।
हाँ, हाँ,
अभी 3 महीने पहले एक आदिवासी के साथ अन्याय हुआ था, आज आदिवासी क्षेत्र में मैं घूम के आया हूँ, हर आदिवासी वोट देने के लिए तैयार बैठा है कांग्रेस को।
हाँ, अच्छा, मतलब बदलाव को लेकर।
हाँ, बदलाव को लेके।
आप बताइए भाई साहब, क्या ऐसे कौन कौन से ऐसे मुद्दे रहे युवाओं के जिसको लेकर आप लोगों ने वोट किया है?
सबसे भारी मुद्दा है 40 वर्षों के यहाँ पर विधायक जी और जो पूर्व में राजस्व मंत्री रहे, उन्होंने आज तक क्षेत्र में कभी दर्शन उनके दुर्लभ है। हम लोग सिर्फ चुनाव में दो बार आते हैं वो, इसके बाद वो कहीं दिखा। सबसे बड़ा मुद्दा विधायक जी का था। उसके बाद सरकार से भी पूरे लोग यहाँ पे खिलाफ है और युवाओं ने बदलाव के लिए, युवा ही नहीं, ये पूरा एक तरह से सीहोर जिला भाजपा का गढ़ कहा जाता था, लेकिन पूरे लोगों ने, मैं आपको ये मानता हूँ कि पूरा बदलाव हो चुका है। सब लोगों ने बिल्कुल निश्चित रूप से
आधा दिन बीत गया, आधी पेटी भर गई होगी, आधी बाकी है अभी।
आधी, आधी से ज़्यादा पेटी भर गई और सब तरफ पंजा ही पंजा, कांग्रेस ही कांग्रेस।
अच्छा,
निश्चित तौर पर सीहोर जिला पूरा कांग्रेस में हो चुका है।
अच्छा,
बिल्कुल तीन तारीख को जब नतीजे आएंगे तो पूरा मध्य प्रदेश सीहोर जिले को देखेगा।
कई जगह तो खूब बवाल चल रहा है, दिमनी में चल रहा है, मुरैना की तरफ चल रहा है, इसके बाद आ, राव सीट पे चल रहा है, राव विधानसभा में चल रहा है।
जी जी, मेरे यहीं मेरे छः किलोमीटर दूर पर जो है चंदेरी पोलिंग है, वहाँ पर भी भारतीय जनता पार्टी के लोग कहीं ना कहीं फर्जी मतदान करने की कोशिश में थे, लेकिन हम सब लोग यहाँ पर जनता इतनी स्ट्रांग है कि इस बार तुरंत जो है सब लोगों को हमने वहाँ से भगाया है और एक तरफा जो है कांग्रेस के पक्ष में लोग मतदान कर रहे हैं, बदलाव के लिए मतदान कर रहे हैं जी। और भारतीय जनता पार्टी पूरा षड्यंत्र लगा रही है जीतने के लिए, पूरा शासन प्रशासन सब लगा दिया, लेकिन जनता ईश्वर भगवान है, कहीं किसी की कहीं नहीं चलेगी।
तो इतनी नाराजगी क्यों हो गई?
इतनी नाराजगी इसलिए है कि सीएम का गृह जिला होना हमारे लिए अभिशाप है।
अच्छा,
मेडिकल कॉलेज अगर जिले में आता है तो इतिहास में पहली बार वो जिले में ना बनकर बुदनी में बन रहा है, और हमारे यहाँ अगर बना है तो पागल खाना सीहोर में दिया है, तो हम सब लोग क्या पागल हैं?
हाँ, आप लोगों भी ने वोट कर दिया ना? है, वोट कर दिया आपने भी?
ये मैंने कर दिया वोट जी।
अच्छा, कर दिया, इन्होंने भी वोट कर दिया। चाचा आप बताइए, बिल्कुल बंठन के तैयार हैं, नेताजी टाइप, सुभाष चंद्र बोस टाइप।
मेरे, मेरा एक निवेदन है साहब कि ये जो चुनाव हो रहा है ये एक सच्चाई और ईमानदारी का चुनाव है, क्योंकि इसमें जो कांग्रेस पार्टी है, शैलेंद्र पटेल है या और भी कांग्रेस के जो मध्य प्रदेश में लोग हैं, ये अन्याय के से लड़ाई लड़ रहे हैं, ये गरीबों की लड़ाई लड़ रहे हैं।
<laughs> हाँ? हाँ हाँ बिल्कुल, हम्म हाँ, अच्छा अच्छा, तो ऐसा क्यों लगता है कि कांग्रेस लड़ रही है?
ये जो है
वो तो बीजेपी भी लड़ रही होगी।
नहीं, बीजेपी ने तो तीस-तीस लाख लोगों ने फार्म भरा, नौजवानों ने, और पटवारी फार्म में जो है नहीं घोंसबाजी में सारे कैंसिल हो गए हैं।
हाँ हाँ
नौजवान नौकरी के लिए तरस रहा है, किसान बेरोजगारी से परेशान है, गरीब बेरोजगारी से परेशान है, किसान को सही भाव नहीं मिल रहा है, किसानों को जो है धोखा दिया जाता है कि ना पंद्रह पंद्रह लाख, पंद्रह, वो पंद्रह पंद्रह लाख ये है, ये पंद्रह पंद्रह लाख आपको दिया जाएगा।
हाँ, अच्छा, वो भी याद है? नहीं, इसमें नहीं है, कहाँ से आई? हाँ अच्छा, इसमें है, दूसरे उंगली में। हाँ
बाद में अमित शाह आता है कि हमारे ये तो क्या लगे कि वो जुमलेबाजी है, तो जुमलेबाजी में वोट इनने बहुत बटोर लिया, अब इनकी जुमलाबाजी नहीं चलेगी।
हाँ, चलिए ठीक है, आप बताइए भाई साहब, पहले उंगली दिखाइए फिर बात करेंगे। अच्छा अच्छा, आप अच्छा जा रहे हैं, तो क्या दिमाग में क्या सोच के डालेंगे?
जा रहे हैं अभी। बदलाव बदलाव।
अच्छा, बदलाव को एक बार और ट्राई कर लो बीजेपी को, एक बार ट्राई कर लो।
हम्म। नहीं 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 वो करके दे करके देख लिया करके देख लिया करके देख।
हैं? हैं? नहीं, आपने कर दिया वोट?
अरे वो तो
अच्छा, कर लिया।
वो तो गई बात तो हाँ कर दिया उसका तो काम लग गया है।
अच्छा, कर दिया काम। अच्छा,
अरे बहुत परेशान था साहब, जब तो पलटाव हो ही है, वो इसके बाद नहीं तो।
हाँ हाँ, क्यों परेशान थे, किस वजह से?
अरे लाइट नहीं मिले टाइम से, हैं
हाँ
अभी चार घंटे लाइट।
चार घंटा लाइट, दस घंटा की लाइट थी, चार घंटा मिल रही, और मैं किसान परेशान होगा नहीं ज़मीन के पीछे होएगा कि नहीं?
हाँ बिल्कुल, हम्म,
तो जैसे पलटाओ सबने मिलकर कर लिया।
तो किसानी के मुद्दे पे आपने की है।
किसानी के मुद्दे का है, अब तो सब लोग के, के मुद्दे से उठाए।
अच्छा, और फैमिली में ये बताइए, पंद्रह पंद्रह साढ़े बारह सौ साढ़े बारह सौ किस किस के मिल रहे हैं?
अरे वो तो काय का मिले, अब दो दिन का लेने दिया था ललचाने का लिए, वोट खरीदने के लिए।
अच्छा अच्छा, तो उन्होंने तो चुपचाप दिया होगा ना मामा को?
अरे वो तो सभी दे दिया।
अरे तो उनने क्या घोषणा पत्र में दिया क्या? ये घोषणा पत्र में दिया क्या उनने ये कि बारह सौ रुपये देंगे?
हाँ हाँ हाँ, अच्छा, आपने वोट कर दिया है।
ये ये कर दिया, शैलेंद्र पटेल को करा, कांग्रेस पार्टी,
नहीं नहीं, ये मत बताइए किसी को किया हो तो आपकी मर्जी है, किसी को भी कर, हम तो मुद्दा पूछ रहे हैं आप।
कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस पार्टी, बिल्कुल कांग्रेस को दिया।
हाँ हाँ
और एक चीज़ बताइए, ये राशन दे रहे हैं, ये पहले नहीं मिलता था क्या?
हाँ हाँ,
पहले भी मिलता था ना, केरोसिन मिलता था, ये लोग केरोसिन खा गए। शक्कर मिलती थी, ये लोग शक्कर खा गए। कुछ नहीं दे रहे हैं। गेहूं और चावल, गेहूं और चावल।
राजनीति करी है यहाँ पे आधा विधानसभा क्षेत्र पानी के न उससे नर्मदा लिंक परियोजना छोड़ दिया है,
आज हमारी नर्मदा पाइप आई क्या?
हाँ
मतलब आधा लिंक परियोजना छोड़
हम परेशान हैं सिंचाई से।
हाँ
चार घंटे लाइट मिल रही है, शिवराज जी कहाँ गए?
हाँ, अच्छा, कहाँ गए?
चार घंटे कहाँ गए? अब किसान के बारे में सोचो ना भाई।
हाँ,
चार घंटे लाइट को मिल रही, तार पूरे
अपने आप लोग, आप लोग ही लेकर आए ना सरकार।
लाए थे, हमें भरोसा था कि हमारे शिवराज हमारे शिवराज मामा अच्छा काम करेंगे, लेकिन उनने नहीं करा। आज तार से मेरा सर टकराता है। चलो मेरे खेत में दिखाता हूँ।
मध्य प्रदेश में चुनाव में इस तरह,
ये तार नहीं बदल सकते हैं, ये लाइट क्या देंगे?
ये बताइए, मध्य प्रदेश में चुनाव में इस तरह का माहौल कभी नहीं रहता था जैसा आज है। जिस तरीके से हमने तीन चार सीटों पर सुबह से बवाल, लड़ाई झगड़ा, मार दंगे चल रहे हैं।
अब एक चीज़ बताइए, अभी चंदेरी पे ज़बरदस्ती बीजेपी वाले आके कब्जा कर रहे थे।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा, किसने कह दिया?
हम हम कह रहे हैं, हम गए थे ना वहाँ, हम खुद गए थे।
अच्छा, हाँ,
ज़बरदस्ती वोटिंग डलवा रहे हैं। क्यों डलवा रहे हो भाई?
बुजुर्ग बुजुर्ग की वोट
हमारी स्वयं की इच्छा है ना कि हम किसको वोट देंगे।
आपसे बोला?
हाँ बोला ना, बीजेपी में वोट दो।
क्या बोला?
दादागिरी कर रहे हैं, कब्जा कर रहे हैं पोलिंग पे, ऐसा थोड़ी होता है।
हाँ, अच्छा,
हम हमारी मर्जी से वोट देंगे।
ना अपने घर की।
ये इछावर विधानसभा है, यहाँ के वोटर हैं जो बाहर निकल कर आए हैं, ये बात कह रहे हैं।
जी बिल्कुल कह रहा हूँ, मैं डंके की चोट पे कह रहा हूँ। कौन आता है मेरे को सजा करवाना है करवा दो, मैं कह रहा हूँ।
हाँ, नहीं, क्योंकि आप आए हैं तो आप बता रहे हैं जो भी बात है वो अपनी बात है।
अरे मैं खुद गया था ना वहाँ, जबरदस्ती पोलिंग बूथ पे कब्जा करेंगे, ऐसे क्या वोट डलेगी?
अच्छा, आप लोग भी आ,
नहीं नहीं बे यहाँ सबसे मेन मुद्दा तो ये है, यहाँ पे जो है ना विधायक जी ने नर्मदा पिल लिंक परियोजना में जो है ना कम से कम 150 गांव छोड़ दिए, तो ऐसा क्यों भाई?
क्यों छोड़ा?
चालीस साल से भेदभाव की राजनीति क्यों कर रहा है? भेदभाव की किसान परेशान है, यहाँ शिक्षा की कोई वो नहीं है, अभी पटवारी घोटाला हुआ है, ये सारे मुद्दे हैं, इससे जनता नाराज।
अरे इन लोगों का काम है शिक्षकों को रैली में ले जाना। अगर रैली में नहीं ले जाते हैं तो बेचारों को बोलते तुम्हारी सैलरी कटेगी एक दिन की।
अच्छा,
तो ये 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 मुख्यमंत्री जी का ये ये बयान है, आपकी सैलरी कटेगी। क्यों?
यही सब सोच के आज वोट किया है।
जी बिल्कुल यही सोच के वोट किया है।
हाँ, आप लोगों ने क्या सोचा है, क्या सोच के किया है वोट? मुद्दे क्या थे?
बदलाव बदलाव बदलाव। हाँ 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 हाँ।
अच्छा, बदलाव को लेकर किया है, तो क्यों बदलाव का मूड बना?
एक हज़ार दे के और बारह सौ टंकी के ले रहे हैं।
हाँ, साढ़े बारह सौ दे रहे हैं बहनों को।
हैं? अरे तो साढ़े बारह सौ दे रहे हैं तो क्या होगा यार? उधर बारह सौ ले रहे हैं।
अच्छा,
यूरिया उसकी डीएपी की बोरी जो जो पैंतालीस किलो कर दी यूरिया की बोरी, और जो जो आठ सौ में मिलती थी वो पंद्रह सौ में कर दी।
हाँ,
तो किसान को चारी तरफ से लूट रहे हैं।
अच्छा, तो यही सब सोच के वोट किया है।
हाँ और क्या।
आप, आप बता दीजिए।
बदलाव किससे किया?
अच्छा, बदलाव को उससे आपने भी कर दिया है वोट, तो सुबह सुबह कर आए क्या सब लोग?
बदलाव। बिल्कुल सुबह सुबह बिल्कुल पहले जो है नहीं पाँचवा नंबर पे वोट डाली।
हाँ हाँ, तो नाश्ता करने से पहले किया है वोट या बाद में?
नाश्ते से पहले पहले नाश्ता नहीं किया, इससे पहले ही वोट किया, पांचवें नंबर पे वोट डाला है।
पहले। हाँ तो इतने इतनी जल्दी क्या थी वोट करने की?
बदलाव करना है, बदलाव के उससे वोट किया है।
हाँ हाँ
भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, इसको खत्म करने के लिए, नई सरकार स्थापित करने के लिए बदलाव किया है।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा, तो नई सरकार नहीं, आप किसी की भी सरकार बनाए उसे हमें मतलब नहीं है, हम तो बस ये पूछ रहे मुद्दे क्या रहे थे।
कांग्रेस कांग्रेस की मुद्दे बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, किसानों का मुद्दा बहुत, हाँ, किसानों की फसल के मूल्य नहीं मिल रहे, ये सारे मुद्दे।
हाँ आप भी आप भी वोट करके आ गए हैं?
हाँ, उंगली अभी नहीं लगाई।
उंगली दिखाओ। अच्छा, नहीं नहीं नहीं, अभी करके नहीं आए मतलब।
वोट हाँ, वोट अब जा रहा है मैं।
अच्छा, करने जाएंगे। अच्छा, आ रहे हैं करने।
हाँ, है ये जो झूठ चल रही नहीं पूरा देश में, झूठ ही झूठ चल रही, मिल कुछ नहीं रहा।
तो क्या सोच के करेंगे, क्या सोच के करेंगे? हाँ हाँ, अच्छा
हाँ, जो हो वो ही झूठ दे रहा है, ये मिलेगा वो मिलेगा, तो इसलिए आपके से गुपचाप है बिल्कुल।
अच्छा, हाँ, अच्छा,
हाँ, मतदान आपके से गुपचाप हो रहा है बिल्कुल।
हाँ, अच्छा, चुपचाप, तो चुपचाप खेल बदलेंगे।
हाँ, अरे बिल्कुल साइलेंट।
अच्छा, साइलेंट है।
हाँ, साइलेंट।
अच्छा, आप बताइए, कर दिया है? उंगली दिखाओ। हाँ, कर दिया।
हम्म।
तो क्या सोच के किया है?
अब बदलाव साहब, और क्या, बस और क्या, परेशान हो गए कर्मचारी पूरा भ्रष्ट है।
अच्छा, आप भी? क्यों? अच्छा, कैसे
हाँ, काम ही नहीं सुनते हैं।
नहीं सुनते हैं?
हाँ।
अच्छा, हाँ
अरे तहसील में पैसे लेते हैं, जरा कोई काम से जाओ तो पूरा नगद देव जब काम होता है, तो जनता बिल्कुल इस बार बिल्कुल फुल मूड में आ गई है।
हाँ, अच्छा, कितनी देर पहले करके आए?
अभी एक घंटा पहले करके आए हैं।
एक घंटे पहले करके आए।
हाँ,
तो क्या दिमाग में चल रहा है?
बदलाव की भावना से करके आए हैं जी।
बदलाव की भावना से। क्यों चाह रहे हैं बदलाव?
अरे वो मामा जी कुछ काम ही नहीं कर रहे थे अपने एरिया में, इसलिए बदलाव की भावना।
हम्म, तो मामा का एरिया है, यहाँ तो खूब किया होगा है?
अरे नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं किया है, बिल्कुल नहीं किया है।
अच्छा, तो बदलाव की भावना से किया है, है?
हाँ, बदलाव की भावना, हाँ हाँ, बदलाव की भावना इसकी कर दिया, बस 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 कर दिया बस।
तो अब तो कर दिया जो करना था। मामा जी के बारे में क्यों नहीं सोचा?
अरे मामा जी बहुत सोच रहा है बहुत दिन से, पर अब कुछ कर ही नहीं रहा है वो, तो इसलिए अब बदलाव की भावना से किया।
हाँ, अच्छा, बदलाव की भावना से किया।
हाँ।
आप, हाँ, आप बताइए भाई साहब, वोट करके आ गए?
और एक और क्वेश्चन, आप क्वेश्चन वोट करके आ,
जरा एक बार उंगली ऐसे करके दिखाइए जरा। नहीं इधर, हाँ ये रहा उंगली। तो क्या सोच के वोट किया है आज?
आप क्या पूछने चाह रहे हैं ये बताइए आप।
कह रहा हूँ क्या सोच के वोट किया है, क्या दिमाग में चल रहा था?
दिमाग में तो ये चल रहा था कि लगे इनको 20 साल हो गए हैं, है ना, आप 20 साल के बाद जो है कुछ तो बदलाव होना चाहिए।
हाँ हाँ
ये पैसे दे रहे हैं मामा जी, लाडली बहना को, इतने साल से ये कहाँ गए थे?
हाँ हाँ, लाडली बहनों को, हाँ, अच्छा, हम्म।
हैं, अभी ये पैसे क्यों दे रहा है, किस लिए दे रहा है?
कुछ युवा अंदर ही बैठे हुए हैं। चाचा आप भी बता दीजिए क्या सोच के वो, वोट। अच्छा ठीक है, आप लोग भी वोट करके आ गए हैं। वोट पहले उंगली दिखाइए।
मैं वोट अभी डालने जाऊंगा, जस्ट जाऊंगा जाऊंगा।
अच्छा अच्छा, डालने जाएंगे। क्या सोच के वोट डालेंगे, मुद्दा क्या रहेगा?
नहीं, मुद्दा क्या है, मैंने जो ऑब्जर्व करा है कि शासन की योजनाएं बहुत सारी है, लोग योजनाओं पे ध्यान केंद्रित नहीं करते, ना विभागों में जाते हैं और हल्ला पूरा जोर होता है।
हाँ हाँ अच्छा। हाँ
हमारे गांव में ही अगर आप देखें, शासन की कम से कम चार करोड़ से ऊपर की योजनाओं का लाभ लिया है, लेकिन उसको बयान नहीं करेंगे।
हाँ अच्छा।
मतलब किसी भी प्रकार की सब्सिडी हुई, जैसे हमारे जिले का पहला प्रोजेक्ट हमारे गांव का है फिश हैचरी यूनिट, एक राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत करीबन चार करोड़ का ब्रीड मल्टीप्लिकेशन फार्म आ रहा है, जिसमें दो करोड़ सब्सिडी सब्सिडी है और कम से कम पचास गांवों को पशु मिलेंगे।
हाँ अच्छा। हाँ तो आपके हिसाब से बेहतर।
और डेयरी प्लस योजना।
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड।
मेरी गुड़िया मेरी गुड़िया ने लोन करा, मेरे से बोल रहे हैं, बोले तुम्हारा केसीसी नहीं चढ़ा, ये बता रहे नहीं मेरा छोटा भाई है ये।
हाँ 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 चलिए कोई नहीं, सबके अपने अपने मत है ना भैया, सब वोट करके आए हैं।
हाँ।
हाँ तो आप अपने आपको लगा कि सरकार बेहतर है, वही सोच के आप लोगों ने वोट किया है।
हम्म हम्म हम्म। तो गुप्त मतदान है, अब इसमें तीन तारीख को रिजल्ट आएगा तो पता चल जाएगा।
बदलाव के लिए क्या है? चलिए ठीक है भैया, बताना नहीं चाह रहे, कोई नहीं। आप बता दीजिए कि आ, मतलब आ, युवाओं के मुद्दे पे किया है, किसानी के मुद्दे पे किया है, किस मुद्दे पे किया है?
मैंने किसान के मुद्दे पे भी किया है और युवाओं के मुद्दे पे किया है।
हाँ
एक वोट ने, ये वोट डाल के आया हूँ मैं, एक वोट ने राम मंदिर बनवा दिया, इतने साल से नहीं बना था, है ना।
हाँ हाँ
और अब चौबीस चौबीस तारीख के दिन, जनवरी के दिन उसका राम भगवान भी विराजमान हो जाएंगे। इस रोड का सेंसर भी हो गया अस्सी करोड़ का। और झागरिया में देवी लोक मंदिर बनाया जा रहा है, माँ महिषासुर माता मंदिर। किसानों को बारह घंटा लाइट भी मिल रही है जी।
तो आप मंदिर के नाम पे, तो आप मंदिर के नाम वोट कर रहे हैं। चलिए भैया, देखिए युवाओं के क्या मुद्दे हैं और तमाम किसानों के और तमाम लोगों के क्या मुद्दे हैं। इसी तरीके से अलग-अलग पोलिंग बूथ पर जाके जानने और समझने की कोशिश कर रहे हैं कि भैया लोग क्या सोच के बटन दबा रहे हैं। और तीन तारीख का इंतजार है पूरे मध्य प्रदेश को और पूरे देश को भी, क्योंकि लोकसभा का सेमीफाइनल माना जाता है मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ का चुनाव। क्या कुछ होगा लगातार आपको दिखाएंगे। फिलहाल के लिए नमस्कार।